हेलो गाइस, आज है अगस्त की 19 तारीख और आजकल है बरसात का महीना। ये है सन 2023 और अब की बार इतनी भारी बारिश हुई है कि सब जगह हिमाचल में Landslide ही Landslide हो रहे हैं। मनाली और Shimla में तो तबाही की बहुत तस्वीरें सामने आई हैं। ये देखिए किस तरह से सड़क के किनारे भारी बारिश से पेड़ पौधे और ज़मीन गिरी है। इस तरह के Landslide बहुत सारे रोड में आगे आगे देखने को मिल जाएंगे। बड़े बड़े से पेड़ जड़ समेत ही Landslide के कारण उखड़ गए हैं और जहां पर घरों के नज़दीक पेड़ थे उन्होंने घरों को भी भारी नुकसान पहुंचाया। अब की बार हिमाचल में बहुत ही तबाही हुई है और हिमाचल ने अब की बार बहुत नुकसान झेला है, चाहे वो जान का हो चाहे वो माल का हो। 2023 में हिमाचल प्रदेश को आपदा प्रभावित क्षेत्र घोषित किया गया है। यहाँ से पानी का बहाव होने के कारण सॉइल इरोजन हुआ और उसके बाद ये सड़क से होते हुए बहकर पानी नीचे गिरा और इसने सड़क को भी काफ़ी नुकसान पहुंचाया। सड़क के साथ ही पहाड़ों से पत्थर गिरे और उन्होंने रोड ब्लॉक कर दिया था, लेकिन अब लोगों ने पत्थर तोड़ के उसे घरों के इस्तेमाल के लिए छोटे-छोटे से ये पत्थर के टुकड़े बना दिए हैं। ऊंचाई से पहाड़ों में पत्थर गिरना बरसात के समय में आम बात है और कई बार इसके नीचे इसकी चपेट में गाड़ियां भी आ जाती है। बरसात में हिमाचल प्रदेश के रोडों में बहुत ही संभल के चलना पड़ता है। किस तरह से ज़मीन में दरारें पड़नी शुरू हो चुकी है और अगर थोड़ी और बारिश हुई तब ये रोड बिल्कुल टूट के ख़त्म हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश में बहुत सारी सड़कें ऐसी हैं जो इस भारी बरसात में टूट के गिरी और उनको ठीक करने में लगभग साल भर का समय भी लग सकता है। रोड क्षतिग्रस्त होने की एक भयावह स्थिति ये भी है। यहाँ से भी काफ़ी भारी मात्रा में लैंडस्लाइड हुआ है और लगभग आधी सड़क में दरारें आ चुकी है। अब अगर बरसात या बारिश होती है तो इन दरारों में पानी जाएगा, उसके बाद ये सड़क पूरी टूट के ख़त्म हो जाएगी। अब देखते हैं कि लैंडस्लाइड में किस तरह से पेड़ भी गिरे हैं। हिमाचल प्रदेश में जहाँ जहाँ भी पेड़ों के बीच घर बने थे, कई जगह तो वो भी लैंडस्लाइड के साथ नीचे गिर गए। पेड़ भी अब टेढ़े हो चुके हैं, इनकी जड़ें मिट्टी में से छूट चुकी हैं और पूरी तरह से तबाही का ये मंजर देखते हुए बहुत ही दुख हो रहा है। मैं उन रिपोर्टरों के दिल की भी दाद देना चाहूँगा जिन्होंने कई जगह लोग हादसों में मरे थे, कई जगह घर टूट के ख़त्म हो चुके थे। उस माहौल में भी रिपोर्टरों ने अपने हृदय को मजबूत बना के रिपोर्टिंग की। कई जगह तो इतना भयानक मंजर है कि क्या बोला जाए, मुंह ही बंद हो जाता है।